अगर आपके भी हाथों और पैरों का रंग बिलकुल काला हो गया है और आप अपने शरीर के रंग को दुबारा गोरा करना चाहते हैं, सुन्दर बनाना चाहते हैं अपने शरीर को, गोरी निखरी हुई तफचा पाना चाहते हैं, तो आज मैं आप लोगों के साथ एक कमाल की home remedy share करने वाली हूँ जो कि instantly आपके body को whitening effect देने का काम करेगी शरीर के रंग को गोरा करेगी तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने इस्तमाल करा है aloe vera की एक leaf का fresh aloe vera gel की बात ही अलग होती है market में मिलने वाले बंद डिब्बे के aloe vera gel का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए उसमें काफी सारे प्रिजरवेटिव और केमिकल्स और कलर मिले हुए होते हैं और हमारे स्किन के लिए बलकि वह बहुत ज़्यादा नुकसान दायाग भी होते हैं मैंने अपने घर पर aloe vera का एक छोट असा प्लांट लगा कर रखा हुआ है काफी low maintenance प्लांट होता है ये तो यहाँ पर मैंने एक fresh aloe vera leaf को अभी अभी अपने पौधे में से तोड़ा है और aloe vera की leaf का हमें आपर इस्तमाल करना है और पूरी leaf का इस्तमाल नहीं करना है केवल आदी ही पत्ती का में इस्तमाल करेंगे के बाद मैंने इसका छिलका हटाया है और अब मैं नाइफ की मदद से इसमें इस तरीके से कट्स लगाती जारी हूँ वर्टिकल और होरिजॉंटल हर तरीके से ताकि इसका जो जेल है ना वो उपरी सतर पर आपाए अलोवेरा का जेल हमारी स्किन के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है बोथ ऑईली स्किन वाले और ड्राय स्किन वाले लोग इसे यूज कर सकते हैं ये हमारे excess oil production को control में रखने का काम करेगा, sebum production को control करेगा जिससे हमारी skin extra oily नहीं होगी, तो यहाँ पर मैंने aloe vera की leaf में इस तरीके से cuts लगाए हैं, और अब मैं इसमें कुछ ऐसी चीजें डालने वाली हूँ, जो की इसकी गुणवत्ता को बिल्कुल बढ़ा देंगे, skin पर जमी हुई tanning को हटाने के लिए मैं आपर इस्तमाल करने वाली हूँ, coffee का, coffee powder को लोग सालों से tanning को remove करने के लिए use करते आ रहे हैं, शरीर पे जमी हुई कालेपन, गंदगी और मैल की परत को हटाने के लिए coffee का इस्तमाल जरूर करिए, यहाँ पर मैंने coffee का इस्तमाल करा है, एक चमजबर कर coffee का इस्तमाल करना है, और coffee का powder जो होता है यह बहुत लाब दायक होता है, कॉफी का जो powder होता है यह दरदरा होता है और दानेदार होने की वज़े से यह क्या करता है हमारी skin को hydrate भी करता है और skin को एक भेतरी scrub की तरह भी exfoliate करने का काम करता है तो जिसे हम अपने चेहरे को scrub करते हैं न blackheads और whiteheads को दूर करने के लिए सेम उसी तरीके से body को भी scrub करना जरूरी होता है week में एक बार body scrubbing करना उतना ही important होता है जितना face को scrub करना तो body को scrub करने के लिए मैंने आप ए coffee powder का इस्तमाल करा है यह हमारे dead skin cells के layer को remove करेंगी शरील पर जमी हुए मृत को शिकाओं को हटाएंगी और हमारी fresh skin को उपर लाने का काम करेगी अब मैंने आपर क्या करा है अलोवेरा की leaf में इस तरीके से coffee powder डाला है एक बड़ी चमच भर कर और इससे हमें अपने skin की massage करनी है पूरे body पर आप इसे apply करें neck पर apply करें underarms पर apply करें हाथों और पेरों पर जहां पर आपको extra tanning हो गई है न वहाँ पर आप इसे लगाता रब करते जाएं यह एक बहतरीन scrub की तरह काम करने वाला है एक बहुती सस्ता सा body scrub है मार्केट में तो आज़कल body scrub बहुत महंगे मिलते हैं और इसके result भी ते अच्छे नहीं होते हैं यह बिना किसी chemical का है natural तरीका है body को scrub करने का तो चलिए मैंसे अपने हाथों पर apply करने वाली हूं मेरे हाथों पर काफी सदा काला पन जमा हो गया है especially मेरे fingers के around, knuckles के around तो यहाँ पर मैं अब scrub करती जाऊंगी और जो gel है ना aloe vera का वो उपरी सत्रा पर आ चुका है क्योंकि हमने knife sets में cut लगाए थे cuts नहीं लगाएंगे ना तो gel सूख जाएगा तो cuts लगाना बहुत जरूरी है और बीच में जब आपको लगे कि थोड़ा gel कम हो गया है तो nails की मदद से थोड़ा से इसी insert कर लीजिए ताकि सारा gel उपर आ जाए और फिर इसे आपको 15 मिनिट तक अच्छी तरीके से massage करना है, rub करना है 15 मिनिट बाद इसे आप अपने skin पर लगा कर रखें जब तक यह gel अपकी skin पर dry नहीं हो जाता यह hydrating mask की तरह भी act करने वाला है और 15 मिनिट बाद जब यह सूख जा अच्छी से आपके skin के उपर तब आप थरने पानी की नीचे से wash कर सकते हैं week में एक या दो बार अपने body को इस तरीके से आप scrub ज़रूर करें यह आपके skin के लिए बहुत beneficial है skin पर glow लाएगा, brightening effect लाएगा और aloe vera anti-aging भी होता है nature में तो हाथों या पैरों पर अगर जुर्री आ रही है neck पर कहीं पर आपके wrinkles आना शुरू हो गए है तो यह wrinkles को भी eliminate करने का काम करता है तो मेदी बात पर यकीन नहीं है तो try करना तो एक बार बनता है इस remedy को एक ही बार के इस्तमाल में जब आप try करेंगे तो आपको कमाल के इसमें results देखने को मिलेंगे आपकी skin में बहुत ही अच्छा सा glow आएगा skin बिलकुल hydrated हो जाएगी nourishment provide होगा aloe vera में सभी जरूरी nutrients होते हैं हमारे skin के लिए जो की skin के barrier को heal करने का काम करते हैं अगर आप लोगों को मेरा आज का इस वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं करा है तो चैनल को subscribe जरूर करिए ये कमाल की home remedy से try जरूर करें